जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GS KiPathshala में। दोस्तों आज मैं काफ़ी दिनों के बाद लाइव आया हूँ और लाइव आने का कारण भी है, लाइव इन सेंस मतलब इस तरीके से वीडियो बना रहा हूँ मैं, तो उसका एक रीज़न भी है। रीज़न ये है कि बहुत सारी अभी जो घटनाएँ, जो घटनाक्रम चल रहा है उससे संबंधित छात्रों को बहुत सारे मतलब डाउट्स हैं, बहुत सारी मन में जो है मतलब उहापोह चल रही है। तो देखिए, दो तीन चीज़ें हैं जो जिन पे मैं आज बात करूंगा और उस पर कुछ बताऊंगा, अपने विचार रखूंगा। हो सकता है कि आप इससे सहमत हों, हो सकता है आप इससे सहमत ना हों, ठीक है। तो कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा, उसको ध्यान से सुनिएगा, बहुत लंबा वीडियो नहीं होगा, आठ दस मिनट का होगा वीडियो, ठीक है। देखिए, पहली बात तो हम चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहली बात जो पीसीएस 2024 की परीक्षा क्या 17 मार्च को होगी, ठीक है। तो बहुत सारी न्यूज़ चल रही है, ऑलरेडी आपने सुन रखा होगा, इस पर बहुत कुछ बताने के लिए नहीं है। बस इतना ही कहना चाहूँगा मैं कि जब तक आयोग की तरफ से ऑफिशियल कोई नोटिफिकेशन नहीं आ जाता है तब तक आप किसी भी बात पर विश्वास मत करिए, ठीक है, कि 17 मार्च को नहीं होगा एग्ज़ाम। ऐसा कुछ अगर नोटिफिकेशन जब तक ऑफिशियली नहीं आता है मत मानिए आप। ये मान के चलिए कि 17 मार्च को ही होगा और अब से आ, मतलब 15 दिन ही बचे हुए हैं लगभग, ठीक है। तो आप उस हिसाब से अपनी तैयारी करिए, रिवीजन को आप टॉप मोस्ट रखिए। जितना अभी तक आपने पढ़ा है, RO_ARO में आपने ज़बरदस्त मेहनत करी थी, ठीक है, हमने मिलकर मेहनत किया था, तो इसमें हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको रिवीजन करना है और करंट अफेयर्स एक महीने का लगभग और पढ़ लेना है, ठीक है। अगर आपने पैटर्न देखा होगा RO_ARO में, अगर आपने एग्ज़ाम दिया है या नहीं भी दिया है, अगर आपने पैटर्न देखा है तो आपको पता चलेगा कि छः महीने के करंट अफेयर्स से भर भर के प्रश्न आए हैं, ठीक है। और थोड़ा सा प्रश्नों का जो स्तर रहा है वो मतलब बेहतरीन रहा है। ऐसे सीधे सीधे प्रश्न बहुत कम आए हैं जिन पे आप मतलब एक लाइन पढ़े और आपने उत्तर लगा दिया, ठीक है। या तो कथन कारण में प्रश्न दिया गया या फिर आपको मतलब दो वाक्य दिए गए, तो एक पता है एक नहीं पता है, इस तरीके से काफ़ी घुमाया गया था। पेपर का लेवल अच्छा था, ठीक है। तो हालांकि वो पेपर लीक हो गया और सारी घट सारी घटनाक्रम आप जैसे जैसे हुआ है देख रहे हैं आप आप लोग, ठीक है। दबाव बना हुआ है ऑलरेडी, छात्र छात्र और जो शिक्षकगण हैं सभी लोगों ने मिल करके सभी के प्रयासों से ये दबाव बनाया जा रहा है सरकार प्रशासन पर, आयोग पर, कि जल्द से जल्द इसको निरस्त करके एग्ज़ाम कैंसिल करके और री एग्ज़ाम की डेट दी जाए, ठीक है। तो देखिए, हो सकता है कि दो चार दिन में, एक हफ्ते में कुछ आपको रिज़ल्ट मिले, इसका कुछ परिणाम मिले, ठीक है। हालांकि अब वो उस पर आयोग पर ही निर्भर करता है, ठीक है, और प्रशासन, शासन प्रशासन ही इसका जो है वो दिशा दशा और दिशा दोनों तय करेगी, ठीक है। आपके हाथ में क्या है वो करिए आप, ठीक है। क्या करिए, जैसे कि अभी ट्विटर अभियान चल रहा है, लोग चला रहे हैं, तो उसमें जुड़िए आप लोग, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग उसमें पार्टिसिपेट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करिए, रीट्वीट करिए, ठीक है। ये काम कर सकते हैं आप लोग, ठीक। बीच बीच में आप करते रहिए, उसमें ज़्यादा आपकी पढ़ाई वगैरह भी डिस्टर्बेंस नहीं होगी।
पीसीएस 2024 के लिए कुछ चीज़ें मैं महत्वपूर्ण चीज़ें बताऊंगा, क्योंकि मैं लगातार प्री मेरा लगातार 2020 से क्लियर हो रहा है, ठीक है। तो प्री के लिए मैं जो चीज़ें बताऊंगा वो अपने अनुभव से बताऊंगा, ठीक है। उस पर आप ज़रा भी संदेह मत करिएगा, जो चीज़ मैं बताऊंगा उसको अनुभव से बताऊंगा। पहली बात तो आपने जो अभी तक मॉक टेस्ट लगाए हैं, जितने भी मॉक टेस्ट लगाए हैं आपने, उन सबको आप मतलब जैसे होता है ना कि एक बार दो बार उनका रिवीजन कर लीजिए। जो लगाया है मॉक टेस्ट मैं उनकी बात कर रहा हूँ, उनको भी आप रिवाइज़ कर लीजिए। पी वाई क्यू आप करिए, ठीक है। पी वाई क्यू आप छोड़िए मत, पी वाई क्यू से बहुत प्रश्न मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको देखने को मिलते हैं, तो उसको आप हल्के में मत लीजिए। 2018 से लेके स्पेशली, ठीक है, 2018 से लेकर के और 2023 इसका एक पीडीएफ मैं डाल दूंगा, ठीक है। वो एस सी एस ज्ञान सर का वो पीडीएफ बनाया हुआ, वो मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, वहाँ से आप ले सकते हैं और उसमें पूरा सॉल्व दिया हुआ है, ठीक है। तो उसमें आप जो करंट अफेयर्स वाले क्वेश्चन उनको छोड़ दीजिए, बाकी जो जीएस के प्रश्न हैं उनको हल कर लीजिए आप, ठीक है। और ये आप दो काम करिए, पी वाई क्यू और ये वाला करिए रिवीजन वाला, ठीक है। आपने जो नोट्स बनाए हैं वो पढ़िए, ठीक है। जैसे कुछ कुछ प्रश्न हैं, कुछ कुछ टॉपिक हैं या कुछ कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनमें आप अगर अच्छा कर जाते हैं तो आपकी जो सिलेक्शन के चांस बढ़ जाते हैं। जैसे पॉलिटी, इन्वायरमेंट, इनमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आते हैं, एकदम ड्रास्टिकली चेंज नहीं होता है, ठीक है। हिस्ट्री आप उठा के देख लीजिए तो आपको हर साल कुछ कुछ नए नए <laughs> प्रश्न देखने को मिलेंगे, लेकिन पॉलिटी में, इन्वायरमेंट में ये सब क्या है कि रिपीटेड प्रश्न होते हैं और इनमें बहुत ज़्यादा कुछ चेंज भी नहीं आता है, तो इसलिए आप इनको अच्छे से पढ़ लीजिए। पॉलिटी हो गया, आपका इन्वायरमेंट हो गया, ठीक है, ज्योग्राफी हो गया, इन पे बहुत फोकस करिए। हिस्ट्री अगर आप लिस्टिंग पढ़ लेते हैं तो भी आपका काम हो जाएगा। लास्ट मोमेंट पे मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ, अभी फिर बता रहा हूँ ये, ठीक है, आगे भी बताता रहूँगा कि आप लूसेंट का रिवीजन जरूर करिए, ठीक है। लूसेंट का जो जीके वाला, जीके वाली जो बुक है उसको ज़रूर रिवाइज़ करिए, ठीक है। मैं जैसे ये मेरे पास तो काफ़ी पुरानी वो है बुक है, अभी नई आ गई है, तो लेटेस्ट वाला जो वर्जन होगा वो रखिएगा, ये तो काफ़ी पुरानी है, ठीक है, ये पुरानी है, तो ये कोई सी भी हो आप उसको रिवीजन करिए। इससे क्या होगा ना, जैसे आप साइंस साइंस वगैरह का रिवीजन आप मतलब दो तीन दिनों के अंदर ही आप सारा पढ़, पढ़ सकते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, और इनसे मतलब अच्छे खासे प्रश्न आते हैं साइंस से, पंद्रह से मतलब अठारह प्रश्न के बीच में आ जाते हैं आपके। तो ये सारी चीज़ें मैं इसीलिए बता रहा हूँ कि आप इनको अपने अभी दस से पंद्रह दिन बचे हुए हैं, आप इनको रिवीजन करिए, इनका रिवीजन करिए, ठीक है, और हल्के में मत लीजिए। csat के लिए देखिए, इसमें आपने मेहनत करी, अभी RO_ARO में रीजनिंग वगैरह ये सब सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं, ठीक है। csat का एक काम करिएगा, शिल्पी का एक आता है, ये शिल्पी की ये बुक आती है, ठीक है, ये तो पिछले साल वाली है, ठीक है। इस साल के लिए आप नई आई हो तो नई ले लीजिए, अदरवाइज़ पुरानी है तो भी चल जाएगा काम, 2023 वाला ही इसमें नहीं है, बाकी तो सारे हैं ही हैं, इनको ज़रूर लगा लीजिए, ठीक है। एक तरफ से शुरू करिए, और रीजनिंग, मैथ्स जो भी हैं, चाहे वो इंटरपर्सनल स्किल वाले हों, कम्युनिकेशन स्किल वाले हों, सारे प्रश्नों को आप एक बार हल कर लीजिए, ठीक है। इन, इसमें पूरा बाकायदा हल भी दिया हुआ है। इससे आप निश्चित तौर पर आपका जो csat में फंसते हैं बच्चे, उसके, उसकी चिंता आप छोड़ दीजिए, अगर आपने इसको हल कर लिया अच्छे से तो, ठीक है। सीधे सीधे प्रश्न यहीं से उठा कर दे दिया जाता है, कोई चेंज भी नहीं करता है, ठीक है। बाकी मैंने csat से रिलेटेड वीडियो पर अपने चैनल पर वीडियो डाल रखे हैं, मैं उसकी प्लेलिस्ट साझा कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, और अगर आप वैसे भी जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। बहुत सारी चीज़ें मैंने csat के बारे में बताई हैं, ठीक है। csat में बहुत कोई ड्रास्टिक परिवर्तन नहीं आता है, ना कोई करंट अफेयर्स पूछा जाता है, उसमें लिमिटेड पैटर्न में लिमिटेड चीज़ें और इस तरीके से पूछी जाती हैं। अगर वो आप उतना कर ले जाएंगे, ठीक है, तो आपका निश्चित तौर पर पासिंग मार्क मतलब कहीं गया नहीं है। चालीस नंबर तो, चालीस क्वेश्चन तो आप आराम से कर ले जाएंगे, ठीक है, अगर आपने इतना सारा कर लिया। मैंने हिंदी का बहुत, हिंदी की दो तीन, तीन चार या तीन या चार वीडियो डाले हैं, ठीक है, उनसे प्रश्न आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलते हैं, तो वो देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने बता दिया। हिस्ट्री वगैरह के लिए आप बस लूसेंट में आप रिवीजन करिए, या जो आपने नोट्स बना रखे हैं उसका रिवीजन करिए। करंट अफेयर्स में देखिए, आपने अभी आई दृष्टि पढ़ा होगा या घटनासार पढ़ा होगा, तो उसको रिवीजन कर कर लीजिए। इसके अलावा अभी लेटेस्ट में एक आई है आई दृष्टि की ही, पीसीएस के लिए स्पेशली आई है। आपको लगता है तो आप ले सकते हैं, लगता है कि आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो जो चीज़ें आपने उसमें पढ़ी हैं, इसके पहले वाले जो आई दृष्टि आई थी RO_ARO के लिए, उसमें अगर आपने पढ़ रखी हैं और ये लेके आप पढ़ सकते हैं, उसमें बहुत भारी भरकम नहीं है, आपको सौ रुपये सवा सौ रुपये में वो बुक मिल जाएगी और पढ़ लीजिए उसको, ठीक है। अगर नहीं भी है तो आप कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं भी पढ़ते हैं तो पिछला जो पढ़ रखा है उसमें आप यूट्यूब से कहीं से एक महीने का डेढ़ महीने का ऐड कर लीजिए, जनवरी का ऐड कर लीजिए और फरवरी बीस तक ये आप ऐड कर लीजिए, देख लीजिए वीडियोस, बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, ठीक है। तो उसमें कोई बहुत चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी बात है कि पढ़ाई करते रहिए, ठीक है, जब तक आपको ऑफिशियली कहीं से ना पता चले, ठीक है, आयोग का कोई मतलब नोटिस ना आए, तब तक आप मत मानिए कि पेपर कैंसिल होगा। होगा तो भी वही बात है, नहीं होगा तो भी वही बात है। एग्ज़ाम तो होना ही है एक न एक दिन, ठीक है, चाहे आज हो या छः महीने बाद हो या चार महीने बाद हो या दस दिन बाद हो। हो जाएगा तो बेहतर है, नहीं होगा तो ठीक है, अब आयोग डिसाइड करेगा, ये आ, हमारे और आपके विषय उसमें नहीं है ये, ठीक है, हमारे और आपके इसमें कोर्ट में नहीं है, ठीक है। तो आप ये मान के चलिए, अभी अभी सत्रह मार्च मान के चलिए, बाकी का देखा जाएगा, जब होगा कैंसिल तो ठीक है, सबके लिए होगा, पोस्टपोन होगा तो सबके लिए होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर और कुछ डाउट होगा तो आप कमेंट करिएगा या टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन करके वहाँ से डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। और मैंने जो बताया उसको आप ज़रूर करिए, क्योंकि पिछले 2020 से लेकर 2023 तक प्री मतलब धड़ल्ले से निकला है, ठीक है, अच्छे खासे नंबरों से निकला है, ठीक है। पिछली बार तो 102 103 क्वेश्चन मेरे सही हुए थे, ठीक है, आयोग के आंसर की से। तो जो मैं बता रहा हूँ उसको ज़रूर करिए आप, ठीक है। पी वाई क्यू और जो आपने नोट्स बना रखे हैं, प्लेलिस्ट मैंने बहुत सारी बना रखी है इसमें, देखिए आप जाके, ताबड़तोड़ सीरीज़ देखिए आप, उससे पहले भी जो मैंने बहुत सारे प्रश्न करवाए हुए हैं, मॉक टेस्ट करवाए हुए हैं, उनको देख लीजिए। जीएस में कुछ थोड़ी बदलता है, करंट अफेयर्स अगर छोड़ दीजिए तो जीएस में कोई चीज़ डायनेमिक है, बहुत कुछ नहीं है डायनेमिक, ठीक है। करेंट्स में भी कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जिससे को रिलेट करके आप, आपसे हिस्ट्री की चीज़ें पूछ ली जाती हैं, ठीक। तो ये सब कर लीजिए आप, ठीक है। यूपी स्पेशल जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है, अच्छा खासा प्रश्न आएगा जैसे आता है हर बार। सेंसस पढ़िएगा आप लोग, सेंसस मैंने सब डाल रखा है ये सब इस पर टेलीग्राम चैनल पर मैंने सब चीज़ें दे रखी हैं, ठीक है। तो आई दृष्टि वाला ज़रूर पढ़ लीजिएगा, घटना चक्र या घटनासार जो भी आप पढ़ रहे हैं करंट अफेयर्स के लिए वो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक। तो उससे आपका कवर हो जाएगा। तो कुल मिला के जो ये आठ दस मिनट का जो वीडियो रहा है, बेसिक चीज़ें इसमें मैं जिस्ट बता देता हूँ लास्ट में कि आपको अफवाहों पर ध्यान नहीं देना है जब तक कि कोई ऑफिशियली आपको न्यूज़ न मिल जाए, ठीक है। दूसरी बात, आपको रिवीजन करते रहना है। मॉक टेस्ट अगर आपने, आप लगा रहे हो तो भी अच्छी बात है, अगर अभी नहीं लगा रहे हो तो भी कोई मतलब चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं तो प्रेफर करता हूँ कि मॉक टेस्ट लगाते रहिए, ठीक। csat के लिए मैंने बता दिया कि पी वाई क्यू अगर आप कर ले रहे हैं तो बहुत मतलब एकदम निश्चिंत रहिए, आपका उसी से हो जाएगा पूरा। जो ये दस बारह साल का है, अगर आप उसको अच्छे से मतलब हल कर लेंगे तो आप निश्चित तौर पर आपका कल्याण हो जाएगा csat से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी मैंने बताया आपको। आगे भी ऐसे ही मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें बताता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।